अस्सलाम वालेकुम dear student, here I am Prof.Sagheer Ahmed और तमाम स्टूडेंट को Prof.Sagheer Zoology classroom में welcome. Dear student, आज हम न्यू टॉपिक डिस्कस करेंगे और डिस्कस करने से पहले लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट को आपने समझ लिया होगा और ये लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट से ही रिलेटेड क्या है टॉपिक है। बेसिकली मेंडल ने जब ये क्रॉस करवाया था तो उसकी बुनियाद पर इसने लॉ ऑफ इंडिपेंडेंट असॉर्टमेंट पेश किया था। और law of independent assortment you know very well two pair of contrasting character को डिफाइन करता है। तो आइए अब ये कौन सा टॉपिक है, आइए उसके टाइटल की तरफ चलते हैं। उसका नाम है Dihybrid cross. डाई का मतलब है two, hybrid mean resulting product after the hybridization. यानी कि आइए इसकी पहले डेफिनेशन के ऊपर चलते हैं कि what do you mean by dihybrid cross? A cross in between two individual differing in two trait is called dihybrid cross and result obtained in F2 generation is called dihybrid ratio. यानी कि जब दो खालिस वैरायटी को आपस में क्रॉस करवाते हैं जो एक दूसरे से दो दो करेक्टर यानी दो दो ट्रेट के लिहाज से एक दूसरे से मुख्तलिफ हो, तो ऐसे क्रॉस का नाम है Dihybrid cross. और जो F2 generation में जो करेक्टर यानी कि जो रेशो हासिल होती है उसको हम क्या कहते हैं, डाई हाइब्रिड रेशो। आइए स्टूडेंट इसको हम समझते हैं with the help of example. Let suppose that कि ये हमारे पास हमारे पास purple flower, purple flower and purple flower and ये green pod, green pod cross with, cross with white flower and yellow pod, yellow pod. यानी कि एक ऐसा प्लांट है जिस पर पर्पल फ्लावर अराइज हो रहे हैं और उसके ऊपर ग्रीन पोड लग रही है। मेंडल ने क्या किया कि इसको क्रॉस करवा दिया white flower and yellow pod, यानी कि एक ऐसा प्लांट है जिसके ऊपर फ्लावर वाइट निकल रहे हैं और येलो पोड निकल रहे हैं। अब चूंकि ये एक दूसरे से कंट्रास्टिंग करेक्टर दो दो ट्रेट के लिहाज से मुख्तलिफ हैं। यही वजह है कि इसको मेंडल ने क्या कहा, Dihybrid cross का। तो आइए इसको क्रॉस करवाते हैं कि पर्पल फ्लावर, यानी कि purple, purple flower and green pod, according to Mendel ये क्या है, डोमिनेंट है। क्या है, डोमिनेंट। तो इनके जीन्स को कैपिटल पी, कैपिटल पी और green pod capital G, capital G से रिप्रेजेंट करते हैं। जबकि सेकंड जो हमारे पास कंट्रास्टिंग करेक्टर है वो क्या है, वाइट फ्लावर है एंड येलो पोड है। अकॉर्डिंग टू मेंडल ये दोनों करेक्टर क्या है, रेसेसिव है। तो स्मॉल पी स्मॉल पी और स्मॉल जी स्मॉल जी इनके ट्रेट को कंट्रोल करते हैं। आइए इसको क्रॉस करवाते हैं। पहला स्टेप क्रॉस कराने के लिए हमारे पास क्या है, इसका फिनोटाइप लिखते हैं। ये हमारे पास क्या है, फिनोटाइप। फिनोटाइप से क्या मुराद है, फिजिकल अपीयरेंस। क्या है, purple, purple flower and green pod, green pod cross with white flower, white flower cross करवा दें इसको, वाइट फ्लावर और येलो पोड के साथ। आइए इसका जीनोटाइप लिखते हैं। जीनोटाइप का मतलब है जेनेटिक मेकअप। अब पर्पल और ग्रीन डोमिनेंट है, capital P capital P capital G capital G versus small P small P and small G small G. Meiosis का प्रोसेस होगा, गैमेट्स फॉर्म होंगे, पेयर ऑफ जीन ये है और एक पेयर ऑफ जीन ये है। अब ये सेग्रीगेट होंगे, इंडिपेंडेंटली क्या होंगे, सेग्रीगेट होंगे। यहाँ से कैपिटल पी आएगा, जब सेग्रीगेट होंगे तो without affecting these allele new gamete में ट्रांसफर होगा, और ये वाला gene capital G capital G without affecting new gamete में क्या हो जाएगा, ट्रांसफर हो जाएगा। बेशुमार बनेंगे, कोई एक कंसीडर कर लिया हमने। बिल्कुल इसी तरीके से स्मॉल पी और स्मॉल जी आएंगे, without affecting to each other new gametes में क्या हो जाएंगे, ट्रांसफ़र हो जाएंगे। उसके बाद जब गैमेट्स बने तो ये आपस में क्या होंगे, फ्यूज होंगे, capital P small P और कैपिटल जी स्मॉल जी। ये हमारे पास, ये हमारे पास, ये हमारे पास क्या हुआ, एफ वन जनरेशन हासिल हुई। ये हमारे पास क्या है, एफ वन जनरेशन, ठीक है। और कैसे हासिल होंगे, पर्पल फ्लावर, पर्पल फ्लावर। और कैसी पोड हासिल होंगी उसके ऊपर, ग्रीन पोड लगेंगी, ग्रीन पोड। यहां तक तो law of dominance, law of segregation, लेकिन जब मेंडल ने इनको आपस में क्रॉस करवाया तो रिजल्ट कुछ डिफरेंट नज़र में आए। आइए इनको आपस में सेल्फ फर्टिलाइजेशन करवा देते हैं, तो ये हमारे पास क्या बनेंगे, P two plants, P two plants, capital P small P capital G small G cross with capital P small P and capital G small G. Meiosis का प्रोसेस होगा यहाँ पर, ठीक है। जब मियोसिस का प्रोसेस हुआ, ठीक है, तो अब हो सकता है कि ये कैपिटल पी कैपिटल जी के साथ फ्यूज्ड हो गैमेट्स बनने के दौरान, या फिर कैपिटल पी स्मॉल जी के साथ फ्यूज्ड हो, या स्मॉल पी कैपिटल जी के साथ, या स्मॉल पी स्मॉल जी के साथ। अब ये सेग्रीगेट होंगे इंडिपेंडेंटली, क्या होंगे, रीअरेंज होंगे। किस तरीके से, capital P capital G, capital P capital G gamete बना, capital P small G gamete बना, स्मॉल पी कैपिटल जी बना और small P small G gametes बने। उसके बाद बिल्कुल सेम यहाँ पर गैमेट्स बनेंगे, capital P capital G, capital P small G, small P capital G और स्मॉल पी स्मॉल जी क्या होंगे, गैमेट्स आपस में ये फॉर्म हो गए। आइए इन तमाम पॉसिबिलिटीज़ को डिस्कस करते हैं by the help of checker board. ये हमारे पास क्या है, चेकर बोर्ड है। और चेकर बोर्ड सबसे पहले एक साइंटिस्ट थे, ब्रिटिश साइंटिस्ट थे पुन्नेट, तो ये बेसिकली पुन्नेट स्क्वायर मेथड भी कहलाता है। इस चार्ट की ये इंपॉर्टेंस है कि इस तमाम कॉम्बिनेशन के बारे में हमें क्या होता है, इंफॉर्मेशन हासिल हो जाती है। तो फोर गैमेट्स है मेल के, फोर गैमेट्स है फीमेल के, ओवरऑल हमारे पास सिक्सटीन कॉम्बिनेशंस क्या होंगे, हासिल होंगे। Let suppose ये मेल प्लांट है तो ये मेल प्लांट के गैमेट्स रख दिए, capital P capital G, capital P small G, small P capital G और small P small G. Let suppose that कि ये हमारे पास फीमेल प्लांट के गैमेट्स हैं।
और आप इसको रीअरेंज कर सकते हैं ये वाले gametes, capital P capital G capital P small G small P capital G और स्मॉल पी स्मॉल जी। आइए फ्यूज़ करवा देते हैं, बड़ा सिंपल सा मेथड है। ये स्पर्म इन तमाम ओवा के साथ फ्यूज़ होगा, capital P capital P capital G capital G. ये स्पर्म इसके साथ फ्यूज़ होगा, capital P capital P capital G small G capital P small P capital G capital G capital P small P capital G small G. उसके बाद ये स्पर्म इन तमाम ओवा के साथ फ्यूज़ करेगा। देखिएगा किस तरीके से कि capital P capital P capital G small G capital P capital P small G small G capital P small P capital G, यानी कि ये जो जी है रेसेसिव है और ये डोमिनेंट, डोमिनेंट पहले लिखते हैं, रेसेसिव बाद में लिखते हैं, स्मॉल जी। उसके बाद capital P small P small G small G. Capital P dominant पहले लिखेंगे और रेसेसिव क्या लिखेंगे, बाद में लिखेंगे। ये हमारे पास रेसेसिव आ गया, small P capital G capital G capital P small P capital G small G small P small P and capital G capital G. ये स्पर्म इसके साथ फ्यूज होगा, small P small P capital G and small G. अब ये है हमारे पास ये गैमेट्स, ये गैमेट्स इन तमाम फ्यूज़ के साथ क्या, गैमेट के साथ क्या करेगा, फ्यूज़ करेगा। किस तरीके से फ्यूज़ करेगा कि capital P small P dominant पहले लिखेंगे, रेसेसिव बाद में, capital G small G capital P small P और स्मॉल जी स्मॉल जी। ये gametes small P small P small G capital G, dominant पहले रेसेसिव बाद में। फिर ये गैमेट इसके साथ फ्यूज करेगा, small P small P small G and small G. आइए रिजल्ट देखते हैं। रिजल्ट में हम फिनोटाइप रिजल्ट देखते हैं। ये हमारे पास रिजल्ट कैसा आया, आइए डिस्कस करते हैं। ये देखिएगा, ये वाला पहला गैमेट्स ये कैसा है और रिजल्ट भी कौन सा हम लिख रहे हैं, फिनोटाइप। आपने यहाँ पे लिख दिया फिनोटाइप, फिनोटाइप फिजिकल अपीयरेंस। ये वाला बॉक्स देखते हैं, इसमें जो पॉसिबिलिटी आई है capital P capital P according to the Mendel shows capital P capital P purple flower. आपने लिख दिया पर्पल फ्लावर। और दूसरा कंट्रास्टिंग करेक्टर जो इसने लिया है and purple flower and capital G capital G, तो कैसी पोड है? ग्रीन पोड है, ग्रीन पोड। अब काउंट कीजिएगा कितने हैं। आइए बॉक्स की तरफ चलते हैं कि purple flower and green pod one, purple flower and green pod two, purple flower and green pod three, purple flower and green pod four, purple flower and green pod five, purple flower ये small G small G small G small G, which means that के कैसे पोड है? येलो पोड। और हम किसको काउंट कर रहे हैं? Purple flower and green pod को, तो इसको लेफ्ट कर दें। यहाँ पर देखिए purple flower and green pod five six, purple flower ये भी नहीं बन सकता, purple flower and green pod seven, purple flower and green pod eight, purple यही है स्मॉल पी स्मॉल पी, तो ये येलो हो जाएगा, वाइट हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिएगा ये भी कॉम्बिनेशन नहीं है। ये वाला देखिएगा capital P and small P, purple flower and green pod nine, आपने यहाँ पे लिख दिया नाइन। आइए नेक्स्ट बॉक्स की तरफ चलते हैं कि ये हमारे पास देखिएगा ये वाला कि capital capital P small G small G, capital P capital P, which means that purple flower, आपने यहाँ पे लिख दिया purple flower and small G small G, according to Mendel small G small G yellow pod, आपने यहाँ पर लिख दिया येलो पोड, ये हमारे पास आ गया येलो पोड। काउंट करें कितने हैं, purple flower and yellow pod one, purple flower and yellow pod two, purple flower and yellow pod three, तो आपने यहाँ पर थ्री लिख दिया। उसके बाद नेक्स्ट बॉक्स देखिएगा हमारे पास कौन से बचे, small P small P, which means that small P small P white flower, आपने यहाँ लिख दिया वाइट फ्लावर, क्या लिख रहे हैं? वाइट फ्लावर, वाइट फ्लावर। और उस प्लांट पर कौन से आ रहे हैं pod? Capital G capital G, capital G का मतलब है कि green pod, according to Mendel green pod. आइए काउंट करते हैं, white flower and green pod one, white flower and green pod two, white flower and green pod three, आपने यहाँ पे लिख दिया थ्री। उसके बाद ये लास्ट लास्ट वाला बॉक्स देखिएगा ओनली वन, तो small P small P according to Mendel क्या है? स्मॉल पी स्मॉल पी हमारे पास वाइट फ्लावर, वाइट फ्लावर and small g small g yellow pod, yellow pod count करें वन। तो हमारे पास phenotype ratio, phenotype ratio, ratio कैसे निकालते हैं स्टूडेंट? जो लोएस्ट नंबर होते हैं उनको तमाम नंबर से क्या कर देंगे, डिवाइड कर देंगे। और हमारे पास लोएस्ट नंबर क्या है, वन, तो वन को तमाम नंबर से डिवाइड कर दें तो हमारे पास फिनोटाइप रेशो निकल आएगी। नाइन को जब डिवाइड किया तो ये नाइन हासिल हुआ हमारे पास। रेशो थ्री वन को वन से डिवाइड हुआ तो थ्री, थ्री को वन से डिवाइड किया तो रेशो थ्री, वन को वन से डिवाइड किया रेशो वन। तो phenotype ratio nine is to three is to three is to one, और यही बेसिकली क्या कहलाते हैं, Dihybrid ratio कहलाते हैं। अब डाई हाइब्रिड रेशो हमारे पास nine is to three is to three, और ये जो चार्ट है, ये जो कॉम्बिनेशन आए, इनको हम क्या कहते हैं, एफ टू जनरेशन कहते हैं। F two generation, second filial generation. कैसे पढ़ेंगे? एफ टू का मतलब है सेकंड फीलियल जनरेशन। अब ये जो क्रॉस है दो कंट्रास्टिंग करेक्टर की बुनियाद पर है, तो इसलिए इसको हम क्या कहते हैं, Dihybrid cross कहते हैं। तो डियर स्टूडेंट, आज हमने डिस्कस किया Dihybrid cross के ऐसा क्रॉस जो दो करेक्टर की बुनियाद पर एक दूसरे से क्या हो, मुख्तलिफ हों, तो उसे आप क्या कहते हैं, Dihybrid cross. और एफ टू जनरेशन में जो रेशो हासिल होती है इसको हम क्या कहते हैं, डाई हाइब्रिड रेशो, जो कि nine is to three is to three is to one है। तो डियर स्टूडेंट, उम्मीद है कि ये टॉपिक आपको समझ में आ गया होगा। इंशाल्लाह नेक्स्ट क्लास के अंदर नए वीडियो के साथ हाजिर होंगे, और तब तक के लिए अपने सर सगीर अहमद को इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।